नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा. इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि वेलोज डी कैपसूल का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है. वेलोज डी कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और वेलोज डी कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं. वेलोज डी एक ब्रैंड नेम है. वेलोज डी कैपसूल के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है. वेलोज डी कैपसूल के अंदर सॉल्ट कंपोजि पेट में गैस बनने पर, बदहज़्मी होने पर, खटी डकारे आने पर, सीने में जलन होने पर, पेट में अलसर होने पर, उल्ती आने का मन होने पर, वेलोज़ डी कैपसूल का उपियोग किया जाता है। की जाने वाली दवाओं की वज़ह से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है. इसलिए इन साइड इफेक्स को रोकने के लिए भी डॉक्तर वेलोज डी कैपसूल को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है. ज्यादा तर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य साइड इफेक्स में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है. इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़ह से ये साइड इफेक्स ना हो. इसलिए आपका डॉक्तर वेलोज डी कैपसूल को जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी वेलोज डी कैपसूल का उपयोग किया जाता है. जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है. दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा ह तो कृपया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले. साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में वेलोज डी कैपसूल की वज़़से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसंट व्यक्तियों में कर आना वद्दस्त होने की समस्या हो सकती है. इसके अलावा वेलोज डी कैपसूल की वज़़से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती है. लंबे समय तक वेलोज डी कैपसूल का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक वेलोज डी कैपसूल को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B12, कैलशियम, आइरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना वेलोज D कैपसूल को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए लंबे समय तक या दिन में कई बार वेलोज D कैपसूल को लेने से औस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है वेलोज D capsule की वज़से ओस्टियोपोरोसिस तभी होता है, जब वेलोज D capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से वेलोज D capsule को ले रहे हैं, तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए, ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके, या आपको कैलशियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए, और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए, अब हम दिसकस करेंगे कि वेलोज D capsule को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है, आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर वेलोज D capsule को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं, वेलोज D capsule को खाना खाने से कम से कम एक घंते पहले लेना चाहिए, वेलोज D capsule की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए वेलोज D capsule का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है, लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं क वेलोज डी कैपसूल को लेने की सला दे सकता है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्टनपान करा रही महिलाओं को वेलोज डी कैपसूल को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका वेलोज डी कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.